नमस्कारम। मैं Dr. Rekha Verma सह आचार्य राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। मेरा जो विषय चल रहा है बीए प्रथम वर्ष Hindi साहित्य में प्रथम प्रश्न पत्र है और हम आदिकाल की बात करते हैं और आदिकाल में आदिकाल के नाम की समस्याएँ, उनके साहित्य का निर्धारण हम चर्चा कर रहे हैं। आज उसका मूल्यांकन करेंगे। कल मैंने आपको बताया था कि जैसे तुलसीदास के साहित्य में सब साहित्य मिलता है, लेकिन हनुमान जी की जो आरती है वो नहीं मिलती, वो किसी और के द्वारा रचित है। लेकिन वो हनुमान जी की आरती को हम जो तुलसीदास स्वामी की रीति गाई जो अंतिम पंक्ति का गाते हैं, हम तुलसीदास के नाम को ही गाते हैं, क्योंकि भूलवश यह कविता या ये आरती तुलसीदास के नाम से चढ़ गई है, जनमानस में बैठ गई है। तो जो चीज़ जनमानस में बैठ जाती है उसको निकालना बहुत कठिन होता है। तो आरती तो जो की त्यों हम रखते हैं, लेकिन जो अंतिम पंक्ति है वह गोरखपुर से प्रकाशित कल्याण गीता प्रेस में उस पंक्ति को उसने कई वर्ष हुए हटा दिया है। लेकिन गीता प्रेस से के अतिरिक्त जो छपाई होती है, किताबें छपती हैं, उन्होंने तुलसीदास स्वामी की रीति गाई को हटाया नहीं है। इसलिए जनमानस में यह भूल जो है आज तक विद्यमान है। हम सन समस्याओं के प्रारंभिक युग का मूल्यांकन करते हैं कि Hindi साहित्य का आरंभ प्रारंभिक रूप एक प्रकार से सर्वाधिक विवादग्रस्त और समस्या युक्त काल कहा जा सकता है। इस काल को लेकर जो समस्याएँ सामने आती हैं वे इस प्रकार हैं। पहला नंबर है Hindi साहित्य के प्रारंभिक काल की पहली समस्या भाषा के रूप में संबंधित है। इस काल में अपभ्रंश का अभाव था, जो भले ही Hindi की प्रारंभिक रूप वाली भाषा रही हो, किंतु साहित्य के इतिहास लेखन के समय अनेक समस्याओं को पैदा करती है। दूसरा कारण, प्रारंभिक काल से संबंधित दूसरी समस्या काल के सीमा निर्धारण की है। इस पर विद्वानों में अभी तक मैतक्य नहीं हुआ है। कोई इसे संवत चौदह सौ तक ले जाता है, कोई संवत तेरह सौ पर समाप्त कर देता है और कुछ लोग इसे संवत तेरह सौ पचहत्तर तक स्वीकार करते हैं या खींच ले जाते हैं। अगला जो समस्या है वह है Hindi साहित्य के प्रारंभिक काल के नामकरण की समस्या भी पर्याप्त महत्वपूर्ण है। इस प्रारंभिक काल को मिश्र बंधुओं ने आदि युग, आचार्य शुक्ल ने वीर गाथा काल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधि काल और चारण काल, राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदि काल नाम दिया है।
समस्या यह है कि इसे किस नाम से पुकारा जाए और इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या हो सकता है। इस प्रारंभिक युग की अगली समस्या है Hindi साहित्य के प्रारंभिक काल से संबंधित एक समस्या यह भी है कि इसमें किस रस की प्रधानता है। आचार्य शुक्ल ने इस काल में रचित बारह ग्रंथों को प्रामाणिक और वीर रस का मानकर इसका नामकरण ही वीर गाथा काल रख दिया है। इसके विपरीत आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसे धार्मिक भावनाओं और अपभ्रंश भाषा में लिखित ज्ञान विज्ञान से संबंधित साहित्य का काल माना है। ऐसी स्थिति में शुक्ल जी का वीरगाथा काल नाम भी गलत सिद्ध हो जाता है और वीर रस भी गायब हो जाता है। कहा जा सकता है कि Hindi साहित्य के इतिहास लेखन से संबंधित आज भी अनेक समस्याएँ हमारे सामने हैं। उन समस्याओं का समाधान न केवल आवश्यक है, बल्कि इतिहास पर पुनर्विचार करते हुए उसका पुनर्लेखन भी आवश्यक प्रतीत होता है। अब हम बात करते हैं Hindi का आदिकाल विवाद का काल की। साहित्यिक प्रवृत्तियों का निर्माण समाज की जीवन विधि के अनुकूल होता है। यह सतत विकास की वस्तु है। इसका विभाजन श्रेयस्कर नहीं, फिर भी बोध सुकरता और अध्ययन की सुविधा के लिए इसे खंडों, उपखंडों, शाखाओं, प्रशाखाओं में विभाजित किया जा सकता है। खंडों में विभक्त कर विश्लेषणात्मक वृत्ति से वस्तुओं और सिद्धांतों का अध्ययन करने की वृत्ति मानव की स्वभावजन्य है। 1050 विक्रम से 1375 विक्रम के अंतराल में रचित साहित्य को <coughs> आदिकाल के नाम से जाना जाता है। वैज्ञानिक दृष्टि से विचार करने पर यह स्पष्ट हो जाता है कि कोई भी कार्य कारण के अभाव में जन्म नहीं ले पाता। उसके लिए कार्य कारण परंपरा आवश्यक है। आदिकालीन साहित्य में युद्धों की चर्चा अधिक क्यों है? श्रृंगार का अतिरंजित वर्णन क्यों किया गया है? व्यापक राष्ट्रीयता का अभाव क्यों है? कल्पना की उर्वरा शक्ति का परिचय क्यों विद्यमान है? आदि ऐसी अनेक बातें इस काल को विवादग्रस्त बना देती हैं। Hindi का आदिकाल कब आरंभ होता है, इस संबंध में हम बता ही चुके हैं कि मतभेद हैं। एक बार फिर से इसको दोहराते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी प्रवृत्ति विद्वानों के मतानुसार Hindi साहित्य का आरंभ संवत 1050 से होता है।
जायसवाल की मतानुसार इसका आरंभ संवत 900 से माना जाना चाहिए तथा डॉक्टर रामकुमार वर्मा Hindi का आदिकाल संवत 750 से मानते हैं। मान्यता के आधार मुख्यतः दो हैं। एक, आदिकाल तब माना जाए जब Hindi ने अपना वर्तमान रूप ग्रहण कर लिया था। दूसरा कारण, आदिकाल तब माना जाए जब Hindi के पूर्व रूप अवहट्ट में साहित्य रचना की जाने लगी थी। शुक्ल जी ने वीर गाथा काल संवत 1050 से 1675 को ही आदिकाल कहा है। अन्य वर्ग के विद्वानों के मतानुसार वीर गाथा काल के पूर्व की काला अवधि संवत 750 से 1750 तक ही आदिकाल के नाम से अभिहित की जानी चाहिए। अधिकांश विद्वानों ने शुक्ल जी द्वारा किए गए काल विभाजन को ही स्वीकार किया है। इसके बाद है सीमा निर्धारण से जुड़ा हुआ प्रश्न ही। Hindi का प्रथम कवि कौन है? कुछ लोग प्रथम कवि के रूप में पुष्य कवि का नाम लेते हैं, किंतु नई खोजों से यह सिद्ध हो गया है कि Hindi का पहले कवि सरहपा है। इसका समय अठारह आठ सौ सत्रह संवत है। डॉक्टर सत्येंद्र के अनुसार सरहपा की भाषा में ब्रजभाषा का पुट है। सरहपा ने दोहे लिखे थे और दोहे Hindi की वस्तु हैं। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि दोहे की प्रथा बंगाल के साहित्य में कभी नहीं रही, क्योंकि बंगला भाषा की प्रकृति दोहे के अनुकूल नहीं है। डॉक्टर सत्येंद्र की मान्यता है कि सरहपा Hindi का आदि कवि इसलिए नहीं है कि सातवीं आठवीं शताब्दी में पहले पहल उसकी भाषा की पालनी में ब्रजभाषा रूप वाली Hindi झूल रही थी, बल्कि इसलिए भी है कि सरहपा सिद्ध परंपरा के प्रथम सिद्ध हैं और उन्होंने ही सिद्धों की नई परंपरा का सूत्रपात किया है। यही परंपरा आगे चलकर Hindi में नाथ संप्रदाय से होती हुई संतों तक पहुँची है। अगला कारण है आदिकाल की विवादग्रस्त स्थिति से जुड़ा हुआ तीसरा प्रश्न इस काल के नामकरण का है। ग्रियर्सन ने इस काल को चारण काल कहा है। मिश्र बंधु इसे आरंभिक काल कहते हैं, आचार्य शुक्ल इसे वीर गाथा काल कहते हैं और डॉक्टर राम कुमार वर्मा इसे संधि काल नाम देते हैं। इतना ही नहीं, राहुल जी ने इसे सिद्ध सामंत युग कहा है तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा है। ऐसे एक विद्वान भी हैं जो इसे संक्रमण काल कहते हैं। इस विद्वान का नाम है राम खिलावन पांडे। वास्तव में नामकरण की ये विविधता और विचित्रता इस काल को विवादग्रस्त और समस्याग्रस्त बना देती है। इसका अगला कारण है Hindi साहित्य का आदिकाल इसलिए भी समस्याग्रस्त रहा है कि पहले जो सामग्री इतिहास लेखकों के सामने थी, उनके आधार पर इतिहास लिख दिया गया। किंतु अब नित्य प्रति होने वाले शोध के परिणाम स्वरूप जो सामग्री सामने आ रही है, उससे इस काल का चित्र ही बदलता जा रहा है। आचार्य शुक्ल में इस काल में वे ग्रंथों की प्रधानता स्वीकार की तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने न केवल शुक्ल जी के द्वारा निर्दिष्ट प्रामाणिक ग्रंथों को अप्रमाणिक और नोटिस मात्र बतलाया, बल्कि इस काल में अपभ्रंश में रचित सिद्ध जैन और नाथ साहित्य के ज्ञान प्रधान व धार्मिक साहित्य की प्रधानता बतलाई है। इस प्रकार यह काल पर्याप्त विवादग्रस्त और समस्याग्रस्त हो जाता है। इसकी अगली समस्या है, आदिकाल में जो कवि सामने आए हैं उनमें से कुछ ऐसे हैं जो अब आदिकाल में नहीं माने जाते और जो दूसरे कालों की सीमा रेखा पर हैं, वे अब आदिकाल में प्रविष्ट हो गए हैं। इस स्थिति से भी आदिकाल विवादग्रस्त हो गया है। रासो ग्रंथों ने भी आदिकाल को विवादग्रस्त बनाया है। अगली समस्या है, Hindi साहित्य का आदिकाल किन सीमाओं को पार करता हुआ किस किस विषय और ज्ञान के साहित्य को समाहित किए हुए है, अब यह सामने आने लगा है। ऐसी स्थिति में भी आलोच्य काल की विवादग्रस्तता और समस्या बढ़ गई है। अब आते हैं Hindi साहित्य का काल विभाजन। Hindi साहित्य का इतिहास विक्रमी संवत 1050 में आरंभ होता है। इस प्रकार इसका इतिहास लगभग 1000 वर्ष पुराना ठहरता है। इस दीर्घकाला अवधि में अनेक साहित्यकार हुए और उन्होंने गद्य पद्य रचनाएं लिखीं। इन रचनाओं के अध्ययन के लिए कोई ना कोई सुविधाजनक एवं वैज्ञानिक प्रणाली आवश्यक है। हम इस कालावधि को विभिन्न कालों में विभाजित करके वर्णन करेंगे। Hindi साहित्य के इतिहास का लेखन कार्य लगभग 1000 पर वर्ष पूर्व आरंभ हो गया था। फ्रांसीसी लेखक गार्सा दी तासी तथा भारतीय लेखक शिव सिंह सेंगर ने सर्वप्रथम इस दिशा में प्रयत्न किए। वे ही Hindi साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास इतिहासकार हैं। उन्होंने इस काल विभाजन की पद्धति नहीं अपनाई। काल विभाजन की पद्धति के को सर्वप्रथम जॉर्ज ग्रियर्सन ने ग्रहण किया था।
और वह स्वयं अपने काल विभाजन की कमियों के प्रति जागरूक थे। उन्होंने विभाजित कालों के शीर्षक इस प्रकार रखे थे: जायसे की प्रेम कविता, कंपनी के शासन में हिंदुस्तान कवि। कहने की आवश्यकता नहीं कि ये शीर्षक किसी ग्रंथ के विभिन्न अध्यायों जैसे प्रतीत होते हैं। डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने अपभ्रंश की रचनाओं को Hindi साहित्य के अंचल में स्पष्ट किया था। आरंभ के काल को उन्होंने चारण काल कहा था। इसके उपरांत मिश्र बंधु बंधुओं द्वारा मिश्र बंधु उस क्षेत्र को महत्वपूर्ण क्षेत्र की महत्वपूर्ण रचना मानते हैं। शुक्ल जी का काल विभाजन। Hindi साहित्य का इतिहास के अंतर्गत Hindi साहित्य का काल विभाजन करते समय पहला काम तो शुक्ल जी ने यह किया कि अपभ्रंश साहित्य को Hindi साहित्य से अलग कर दिया और उसको केवल Hindi साहित्य की पूर्व पीठिका के रूप में ही वह आंशिक रूप से ही स्वीकार किया। उनकी दृष्टि में अपभ्रंश का समस्त साहित्य धार्मिक साहित्य था और उसको साहित्य के इतिहास के अंतर्गत स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। शुक्ल जी ने दूसरा कार्य यह किया कि उन्होंने प्रमुख प्रवृत्ति के आधार पर कालखंड का नामकरण किया है, जिस कालखंड के भीतर किसी विशेष प्रवृत्ति की रचनाओं की बहुलता मिलती है तो उस काव्य खंड का नामकरण उसी विशेष प्रवृत्ति के आधार पर रख दिया। साथ ही उन्होंने ग्रंथों की प्रसिद्धि को भी महत्व प्रदान किया है। इस प्रकार से आचार्य शुक्ल ने Hindi साहित्य के इतिहास का विभाजन इस प्रकार किया। नंबर एक, आदिकाल अर्थात वीरगाथा काल संवत एक हजार पचास सौ तेरह सौ पचहत्तर तक का। दूसरा नंबर पूर्व मध्यकाल अर्थात भक्तिकाल संवत तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तक का। नंबर तीन, उत्तर मध्यकाल अर्थात रीतिकाल संवत सत्रह से लेकर उन्नीस सौ तक का। नंबर चार, आधुनिक काल अर्थात गद्यकाल संवत उन्नीस सौ से लेकर अब तक का। शुक्ल जी के द्वारा किए गए काल विभाजन में दो बातें हैं। उन्होंने पहले तो प्रत्येक काल की सीमा अवधि निर्धारित करके उसे कालखंडों में विभाजित कर दिया है और उसके साथ ही कालखंड विशेष की प्रमुख प्रवृत्ति के आधार पर उस कालखंड का नामकरण दिया है। अब आते हैं शुक्लोत्तर काल विभाजन अर्थात शुक्ल जी के बाद का काल विभाजन। आचार्य शुक्ल के विवेचन से ही प्रेरणा पाकर डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने आलोच्य काल की पूर्ववर्ती सीमा सात सौ पचास निर्धारित की तथा 750 से 1200 तक की अवधि को संधिकाल और 1000 से 1200 तक की को चारण काल कहा है। संधिकाल में भी 750 से 1000 तक को संधिकाल और 1000 1200 तक को जैन साहित्यकाल के नाम से अभिहित किया गया है।
वर्मा जी की इस अवधि की किसी एक भी प्रामाणिक रचना का नाम नहीं ले सकते, अतः इनके नामकरण के गुण स्वयं स्पष्ट हैं। Hindi प्रेमाख्या काव्य नामक अपने शोध ग्रंथ में डॉक्टर पृथ्वीनाथ कमल कुलश्रेष्ठ ने आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल के लिए अंधकार काल, कलात्मक उत्कर्ष काल, साहित्य शास्त्री काल और साहित्यिक काल नाम सुझाए हैं। अंधकार काल साहित्यिक स्थिति का सूचक तो है अवश्य, किंतु प्रवृत्ति निरूपक नहीं है। इसकी भी वही गति है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी Hindi के सुधी आलोचक हैं। इन्होंने Hindi साहित्य के आदिकाल की विशद चर्चा की है। इस काल का नामकरण आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बीज वपन काल किया था। इसे ही आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की कतिपय तर्कों के बाद आदिकाल ही कहना चाहते हैं। जिस प्रकार आचार्य शुक्ल को सामग्री की संदिग्धता का आभास हो गया था, द्विवेदी जी को भी आदिकाल नाम की अनुपयुक्तता का पता चल गया था। तब उन्होंने कहा, Hindi साहित्य का आदिकाल शब्द एक प्रकार की भ्रामक धारणा की सृष्टि करता है और श्रोता के चित्त में यह भाव पैदा करता है कि यह काल आदिम मनोभावापन्न परंपरा विनिर्मुक्त काव्य रूढ़ियों से अछूते साहित्य का काल है। यह ठीक नहीं है। यह काल बहुत अधिक परंपरा प्रेमी, रूढ़िग्रस्त, सजग, सचेत कवियों का काल है। आदिकाल के पश्चात है मध्यकाल। आचार्य शुक्ल, डॉक्टर श्याम सुंदर दास आदि ने मध्यकाल के दो भाग किए हैं, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। मिश्र बंधुओं ने इसके तीन विभाग किए हैं, पूर्व, प्रौढ़ और अलंकृत। पूर्व मध्यकाल ही भक्तिकाल है तथा उत्तर मध्यकाल रीतिकाल, जिसे मिश्र बंधुओं ने अलंकृत काल कहा है। भक्तिकाल की सामान्य सीमा आचार्य शुक्ल के संवत तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तक स्वीकार की है। आचार्य शुक्ल ने भक्तिकाल को निर्गुण भक्ति काव्य तथा सगुण भक्ति काव्य एवं निर्गुण भक्ति काव्य को पुनः ज्ञानाश्रयी शाखा और प्रेमार्गी शाखा एवं सगुण भक्ति काव्य को कृष्ण भक्ति काव्य और राम भक्ति काव्य के रूप में विभाजित किया है। इसके बाद भी उन्होंने फुटकर खाता खोलना पड़ा। चतुर्दी चतुर्सेन शास्त्री ने कर्ता को दृष्टिपथ में रखकर सौर काल, तुलसी काल आदि जैसा उपविभाग किया है। कर्ता के आधार पर नामकरण की प्रवृत्ति अंग्रेजी साहित्य, संस्कृत साहित्य, Hindi साहित्य इत्यादि में भी है। इतिहासकारों ने शासकों के नाम पर एलिजाबेथन या विक्टोरियन पीरियड के अनुसार अकबर काल, दयानंद काल आदि जैसा भी वर्गीकरण किया है। <coughs> रीतिकाल की सामान्य सीमा सत्रह सत्रह सौ से उन्नीस सौ तक मानी जाती है। यह काल भी पूर्ववत विवादग्रस्त ही है। इसे अलंकृत काल, श्रृंगार काल, रीति श्रृंगार युग इत्यादि अनेक नामों से पुकारा जाता है। आचार्य शुक्ल ने इसके नामकरण में बहिरंग विधान पर जोर दिया है। यद्यपि उनके द्वारा प्रदत्त अन्य कालों के नाम में अंतरंग पक्ष ही प्रचलित रहा है। यह सोचने की बात है कि आधुनिक काल या नवयुग कहते हैं। इस युग में Hindi साहित्य का एक महत्वपूर्ण अंग विकसित होता है, वह है गद्य साहित्य। इस युग के पूर्व गद्य का लगभग अभाव सा ही है। इसके पूर्व टीका ग्रंथ, वार्ता ग्रंथ आदि में में ही गद्य का रूप मिलता था, किंतु इस काल में यह अपना स्वतंत्र विकास करता है। वस्तुतः आधुनिक युग में गद्य का बहुमुखी विकास होता है। इसमें नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध, समालोचना, पत्रकारिता इत्यादि अनेक रूपों में गद्य विकसित हो चलता है। समस्त गद्य साहित्य की तुलना में पद्य साहित्य नहीं टिक पाता है, किंतु इसका तात्पर्य यह नहीं कि पद्य साहित्य लिखा ही नहीं गया। पद्य साहित्य में भी महान परिवर्तन हुआ। मात्रा की दृष्टि से गद्य की प्रचुरता अवश्य है। संभवतः इसी से आचार्य शुक्ल ने आधुनिक युग को गद्यकाल कहा है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास इस युग को नवीन विकास का युग कहते हैं। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसे भी लगभग गद्यकाल ही कहना चाहा है, किंतु जैसा कि पहले स्पष्ट किया गया है, इस युग में पद्य साहित्य का अभाव नहीं है। इसे इस कारण से इस काल को आधुनिक काल कहना ही अधिक युक्ति संगत है। आचार्य चतुर चतुरसेन ने अपने इतिहास में काल की चर्चा की करते हुए लिखा है, आंगलिक प्रभाव युग, भारतेंदु युग, तिर्वित प्रभाव युग, द्विवेदी युग और नवयुग। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इन्हें निम्नांकित विभाग में वर्णित किया है। गद्य युग का प्रारंभ, भारतेंदु युग का उदय और प्रभाव, बहुमुखी उन्नति काल, छायावाद और प्रगतिवाद। शंभुनाथ सिंह ने अपनी पुस्तक छायावाद युग में इन उपविभागों को क्रमशः संक्रांति युग, पुनरुत्थान युग और विद्रोह युग कहना ही उत्तम समझा है। इसे स्पष्ट होता है कि जितनी विचारक आए सबने अपने अपने ढंग से आधुनिक युग का वर्णन किया है।
इसके बाद हम आगे बात करते हैं आदिकाल के नामकरण की समीचीनता अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।